बहुत मज़ेदार इंटरेस्टिंग टॉपिक है, पेरेंट्स का सबसे बड़ा डर। जो पेरेंट्स का आजकल सबसे बड़ा डर है वो बताऊंगा, और एक्चुअल में सबसे बड़ा डर क्या होना चाहिए वो भी बताऊंगा। कि जो आपको ये डर है, जो मैं बता, जो नॉर्मल है मैं बताने वाला हूँ, ठीक है, उससे बड़ा डर क्या हो सकता है और उससे ज़्यादा बड़ी पीड़ा क्या हो सकती है। एंड दोनों चीज़ों को जानने के बाद बिहेवियर में कोई चेंज अगर करना चाहते हैं तो ये वीडियो यंगस्टर्स के लिए है कि पहले तो समझें बात को, और पेरेंट्स के लिए बाद में। पेरेंट्स को फॉरवर्ड करोगे मुझे पता है कोड़े पड़ेंगे आपके, बट डर के आगे जीत है। ग्रुप पे डाल देना, नफ़रत की निगाहों से देखें, नीचे मैसेज लिख देना, ठीक है, और डिसलाइक करें, ऐसा कर देना। एंड बोलो हम बिल्कुल ये गुरुजी की बात को नहीं करते, पता नहीं क्यों इस तरह की बातें करते हैं, ठीक है, ऐसा करके भेजा जा सकता है, बाकी वो देख लेंगे। पेरेंट्स का सबसे बड़ा डर क्या रहता है आजकल कि एक स्टेज के बाद ये जो बच्चे हैं ना हमारे, ये हमारी प्रॉपर्टी लेके ना भाग जाएं, ठीक है। एक वो गौतम सिंघानिया रेमंड्स वाला और उसका लड़का, वो बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल दिया जाता है। उस एग्जाम्पल को भी अगर आप वीडियो चाहते हैं बहुत अच्छे वाला तो मैं बता दूंगा, उस पर भी बना दूंगा, क्योंकि मुझे देनी पड़ेगी, because उसमें रिलेशनशिप्स इन्वॉल्व हैं, फैमिली इन्वॉल्व है, Real Estate इन्वॉल्व है, पैसा इन्वॉल्व है, और इन सब सारी चीज़ों का मैं मास्टर जी हूँ, बहुत तगड़े वाला, पीएचडी स्कॉलर से ऊपर वाला, ठीक है। तो वो वीडियो बन जाएगा, अगर आप वो चाहते हैं तो रेमंड्स लिख दीजिए, तो मैं उनकी क्लैरिटी पे भी एक बना दूंगा। पर आज बताता हूँ कि पेरेंट्स का डर यही है, और ये वीडियोस सर्कुलेट करते हैं मैसेज कि हमारे बच्चे हमारी प्रॉपर्टी लेके भाग जाएंगे, पैसे के लिए हमारे साथ हैं, हमसे उनका वैसे तो कोई रिश्ता नहीं है, हैं, हाँ, पैसे के लिए हमारे लिए हैं, हमारे पैसे हमसे ले लेंगे, या इनको पैसे का ही इंटरेस्ट है, या बेटे बहू को सिर्फ इसी का ही है, दामाद बेटी को सिर्फ ऐसा ही है, बेटी होती है बेटा होता है, यही कॉम्बो होते हैं, दामाद होता है बहू होती है, यही होता है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा भय है पेरेंट्स को, है या नहीं है आप मुझे पहले तो बताएं कि हाँ ये शुरू में तो ये होता है शादी होते कि ये बहू है, ये घर से मेरे बेटे को अलग तो नहीं कर देगी, पाड़ देगी, वो भी भय होते हैं। पर मैं आगे वाले भय बता रहा हूँ जो थोड़े परिपक्व वाले भय हो जाते हैं, जो कांस्टेंट वाले होते हैं, तो उसमें प्रॉपर्टी का भय है। पर इससे बड़ा भय क्या होना चाहिए जिससे पेरेंट्स ज़्यादा लूज़र डिक्लेयर हो सकते हैं अपनी नज़रों में, एंड ये हो रहे हैं कुछ, और ये इसकी तरफ मत ले जाएं अपने बच्चों को ये पेरेंट्स, क्योंकि ये भी हो सकता है। वो डर है जी जब बच्चे बोले कि आपकी प्रॉपर्टी चाहिए ही नहीं हमें, आपका धन चाहिए नहीं, या वो खुद ही इतने धनी हो जाएं कि आपका जो भी पैसा वैसा ये वो इर्रेलेवेंट हो जाए, उनके सामने। फिर वो, क्योंकि बहुत पेरेंट्स आज के दिन, देखो ये डार्क साइड ऑफ चीज़ें, जो ये जैकेट का कलर जैसे आज मैंने पहना हुआ है, ठीक है, ये डार्क, ये वाला चीज़ पहना हुआ है, क्योंकि दूसरा भी कॉम्बो अलग है, कई बार बड़ा वास्तु और एस्ट्रोलॉजी घुसेड़नी पड़ती है चीज़ों में, ये सब बनाने में भी। पर nevertheless what I am trying to say कि बड़े डार्क वाली साइड में मैं ले जाता दिखूँ, समाज में कोई बात नहीं कर रहा है ये, लेकिन पीड़ा तो है और मेरे को सपने नहीं आ रहे, मैं तो one of the top consultants हूँ। परिवार में कलेश, फैमिली में कलेश, मैरिज में कलेश, कलेश का डॉक्टर मैं, क्योंकि I understand 360 degree perspective of all things and ये फिनोमेना मैं समझता हूँ। क्यों अगर पेरेंट्स के पास लीवरेज रहती है, because assets उनके पास हैं, पेरेंट्स को इनहेरिटेंस मिली है दादा दादी की और पिछली जनरेशन की, आप छोटे यंगस्टर्स को नहीं मिली है, तो ये उस पैसे पे भी बैठे हैं, अपने कमाए हुए पे भी बैठे हैं, और सिंस उम्र है तो एसेट्स कई साल होल्ड करके उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो वो एक रिलेशनशिप में पावर डायनेमिक्स आ जाती है। तो इनको ऐसा लगता है कि इस पावर से ही अगली जनरेशन को हम आकर्षित रख सकते हैं, रेलेवेंट रह सकते हैं इनके सामने, या ब्लैकमेल भी करा जा सकता है, तूने हमारी बात नहीं मानी तो ऐसा करके। क्योंकि ये जो चालीस हज़ार की, पचास हज़ार की, लाख की भी तनख्वाह पे लगता है, तो अगर पाँच करोड़ का एसेट है तो इसके पाँच सौ महीने की तनख्वाह के बराबर हो गया। साल में बा-, बारह वो होते हैं, अ, महीने, तो बयालीस साल की जो इसकी अर्निंग्स हैं लाख रुपए पे भी, वो तो एसेट ही लेके बैठे हैं ये लोग। तो आप समझ रहे हैं कि ये कितना इरेलीवेंट है आज के दिन इसकी अर्निंग्स, क्योंकि ये एक लाख is not savings, एक लाख is earning, इस पर टैक्स भी जाएगा, खर्चा भी होगा, savings will be like twenty five thirty thousand, fifty thousand savings भी लगा, लगा ली, लाख रुपए पे पचास हज़ार से ज़्यादा तो कोई नहीं बचा सकता, तो पचास हज़ार भी सेविंग्स लगा ली तो भी आप देख लो अस्सी साल की सेविंग्स के बराबर एसेट्स लेके बैठे हैं पेरेंट्स, कहीं भी जहाँ पे छोटा सा भी प्लॉट है और आपको पता है रेट्स क्या हो रखे हैं गोल्ड के, प्लॉट के, फ्लैट के या किसी भी एसेट क्लास के और इनहेरिटेंस के जो एसेट्स हो रखे हैं, तो ये डर है। लेकिन अगर आप किसी को इतना प्रताड़ित कर रहे हैं और उसने प्रताड़ित करके करके, क्योंकि बहुत बच्चे रहते हैं, एसेट रिस्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहे, कोई भी बात नहीं कर रहे और बोल रहे हैं कि तू अपना देख ले, तू अपना देख ले। किसी दिन उसने बोला कि यार आप अपना देख लो, मुझे नहीं लेना देना आपकी प्रॉपर्टी, क्योंकि एक दिन तो आप भी इतने बुढ़े हो ही जाओगे कि आप से भी चीज़ें उतनी संभलेंगे नहीं और वो पावर डायनेमिक्स के बियॉन्ड हो जाओगे। आपको जेन्युइनली बच्चों की ज़रूरत होगी। एक समय आता है, एक समय आता है जब पेरेंट्स बोलते हैं हमें तुम्हारी ज़रूरत है, तुम हमारे काम नहीं आ रहे, और एक स्टेज आती है जब एक्चुअल में ज़रूरत होती है, बहुत ज़रूरत होती है, वो काफ़ी लेटर स्टेज आती है लाइफ में। ये सबसे बड़ा डर होना चाहिए, मैं बता रहा हूँ कि आपके बच्चे फ़ौरन चले गए या खुद ही इतने अमीर हो गए या आपने उनको इतना प्रताड़ित किया कि उनको आपके बिना रहना आ गया, चलना आ गया, पैसे कमाना आ गया और उनको ऐसा लगा कि ठीक है ये पैसे ये किसी गौशाला में भी दे जाएंगे, कहीं दान कर जाएंगे, कहीं एनजीओ को दे देंगे, कहीं और दे देंगे तो चलेगा, मेरे को अब नॉनसेंस नहीं सहन करनी।
ये तब होता है जब अति होती है, क्योंकि इतना इजीली बच्चे भी गिव अप नहीं करते, क्योंकि भाई पैसा तो सबको अच्छा लगता है, प्रॉपर्टी सबको अच्छी लगती है, लेकिन कई बार आदमी इतना प्रताड़ित हो जाता है कि वो कहता है टू, जिसे कहते हैं ना हेल विद you, ऐसा बोलना नहीं चाहिए रिलेशनशिप्स में, बट मैं एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहा हूँ, ऐसा हो रहा है, ये पीड़ा मेरे पास आ रही है, मैं रोज़ ऑलमोस्ट रोज़ इस तरह के केसेस देख रहा हूँ आते हुए। इस पर मैं सिंगल केस स्टडी भी नहीं बना पाया क्योंकि बहुत ही इसके अलग-अलग वो मिलते हैं रूप, एग्जैक्टली एक घर की, सब घर की स्टोरी सेम नहीं होती, पर ये, ये बहुत इश्यूज़ हैं। तो पेरेंट्स के लिए ये है कि अगर उनने बच्चों ने जिस दिन बोल दिया नहीं चाहिए, रख ले अपना जो करना है, तो आपसे बिकेगा भी नहीं, क्योंकि इतने, इतने दम आप में भी नहीं कि आपको पता ही नहीं कितने साल जियोगे, क्योंकि अभी तक तो आप इसी पर्पस पे जी रहे थे कि इनको ये चाहिए और भाई हमने इतना किया है, आपका वजूद हिल सकता है, आपकी जो जड़ें हैं पेड़ से निकल सकती हैं, बिलीफ सिस्टम क्रैश कर सकते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि नहीं नहीं हमने तो कभी जवाब ऐसा फेंका नहीं था अपने पेरेंट को, तभी तो हमें सब कुछ राजी खुशी मिल गया, इनहेरिटेंस का जो पचास गुना सौ गुना हो गया वर्थ में, दो दो तीन तीन पाँच पाँच लाख के जो प्लॉट थे, ये D L F phase one में नाइनटीन एटीज़ में प्लॉट निकाले थे डी एल एफ ने, पाँच सौ रुपये गज, दो सौ तीन सौ चार सौ रुपये गज निकाले थे, अब यहाँ तीन लाख रुपये गज हो गए हैं। तो देखो रेट कहाँ से कहाँ चले गए। बाकी भी शहरों में, छोटे शहरों में भी आपको पता है कहाँ से कहाँ रेट चले गए। रोहतक जैसा छोटा शहर, वहाँ पे ला, ला, लाखों रुपए गज में चला गया है, जहाँ कई कई साल पहले दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये गज में पिटा पड़ा था मामला, पिछले पंद्रह पंद्रह साल पहले। तो मतलब वहाँ पे पच्चीस गुना रेट हो गए प्रॉपर्टी के। तो आपको समझना है वो कमाया हुआ धन नहीं है पेरेंट्स को, वो आपकी कोई इंटेलिजेंस नहीं थी जो आप पीछे अगली जनरेशन के पीछे पड़े रहते हो। आप जाके कहीं पे आपने इतनी मेहनत नहीं करी थी कि वो एसेट्स इतने महंगे हो गए, बस वो हो गए क्योंकि आपने होल्ड करे। हाँ, इतने इंटेलिजेंट आप थे कि आपने बेच के नहीं खाया, क्योंकि इतने नालायक होते तो वो बेच के खा चुके होते, वो ग्रो नहीं करे। तो इतने थे, आप सरकारी स्कूल में टीचर थे या कहीं सरकारी गवर्नमेंट में कुछ थे या कोई अधिकारी थे या नॉर्मल अपनी लाइफ जी रहे थे, ठीक है, ये सबको बोल रहा हूँ मैं सिर्फ ये बात, ठीक है। तो ठीक है, आपने अच्छा काम किया, बट इतना ग्रेट अभी नहीं किया है कि अगली जनरेशन को आप गिरवी रख लो, क्योंकि अगर उसने फेंक के जवाब मारा कि भैया जी thank you ji but no thank you, एक एक एहसान करना मुझ पर, कोई एहसान मत करना, वो सलमान खान वाला डायलॉग मार दिया बच्चे ने। ये सबसे खतरा है, ये सबसे बड़ा डर है, एंड ये डर होना चाहिए, हर पेरेंट में होना चाहिए, never to reach that stage, ये सबसे बड़ा डर होना चाहिए। आपका बच्चा आपकी प्रॉपर्टी लेके चला जाएगा मार ले तो बहुत अच्छी चीज़ है यार, क्योंकि आ, आपका बच्चा नहीं करेगा तो कोई और कर लेगा, प्रॉपर्टी को ऊपर लेके तो जा नहीं सकता। I have to tell parents, counsel parents, क्योंकि बहुत एंग्विश लेके बैठे हैं पेरेंट्स कंसल्टेशन में, तो पेरेंट्स भी बहुत आते हैं, वो एंग्विश लेके बैठे हैं अपनी अगली जनरेशन का, हम इनके लिए इतना छोड़ के जाएंगे और ये भाई साहब गुरुजी ये तो इतना भी ऐसे नहीं करते एंड ये, मैंने कहा आप छोड़ के जाएंगे नहीं जी, अरे नहीं हम छोड़ के, मैं कहूँगा छूट जाएगा, छूट जाएगा शीशा हो या दिल हो आखिर टूट जाता है, प्रॉपर्टी हो या पैसा हो आखिर छूट जाता है। ये ओरिजिनल, पहले वाला नहीं दूसरे वाला, ठीक है, छूट जाता है। Why are you making a virtue of a necessity? अगर भाइयों बहनों यमराज जी, इंद्र जी या कोई और जी, ठीक है, एक प्रोविज़न बना दें कि भैया इसके बाद एक ज़िंदगी होती है। जैसे हम अपने धर्म में कई जगह, कई धर्मों में, हमारे धर्म में किसी में कहीं पढ़ा लिखा कि जन्म जन्म का खेल होता है, वो सारी बातें मैं गुरुजी सॉरी सैंगो Saral Jyotish पे सिखाता हूँ। वो चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया वहाँ भी कर लेना। तो अगर कोई प्रोविज़न हो जाए कि आप अपनी यहाँ की सारी प्रॉपर्टी बेच के बैंक में पैसा डाल के उसका एक बिटकॉइन जैसा कुछ बनाकर अगले जगह कुछ ऐसे घुमा के उसको ट्रांसफ़र कर जाओ और अगली लाइफ में चले जाओ और वहाँ पे फिर कांचे काटने शुरू कर दो, ये आपके पास प्रोविज़न है। इस प्रोविज़न को आप एक्सरसाइज ना करते हुए वहाँ जाके नंगे हाथ जाना चाहते हो, खाली हाथ जाना चाहते हो और सब कुछ अपने बच्चों को यहाँ छोड़ के जाना चाहते हो, तो बोला जाएगा काबिले तारीफ, ले जा सकते थे लेके नहीं गए, या सारा ले जा सकते थे थोड़ा ही ले गए, थोड़ा छोड़ गए। भाई जब लेके जा ही नहीं सकते, सब यहीं छूट जाएगा, तो उस चीज़ की इतनी वो गुणगान क्यों करने। See I make this videos at lot of risk to my personal this thing, क्योंकि मैं कोई आइसोलेशन में पैदा नहीं हो रखा, मेरे भी ऊपर भी हैं भगवान की दया से, नीचे भी हैं, लेफ्ट भी राइट भी, सब लोग सुनते हैं मेरे, और वो भी पर्सनल ओपिनियन बनाते हैं, अच्छा तू तो ऐसे ऐसे करके, तो वो ऐसे ऐसे करके <laughs> मुझे भी मुझे भी डर लगता है कोड़े खाने में। बट फिर भी आके सही बात तो गुरुजी की तरह बतानी पड़ती है ना, जो बात सही है, अच्छी लगे बुरी लगे से क्या है, बहुत बातें अच्छी लगती है, बहुत बुरी लगती है, बात में ये देखना चाहिए कि वो बात सही है कही जा रही है या गलत है। कभी भी अपने कमाए हुए धन का या जो धन आप छोड़ के जाएंगे उस पे मत लटकें, अपने बच्चों से वही बातों को बातों में मनवाएं जो बात सही है। इसका ये मतलब नहीं कि अगर यानी जो पेरेंट्स बहुत ही गरीब हैं फिर उनका तो खेल ही ख़त्म हो जाना चाहिए, अब वो क्या बात करेंगे, उनकी क्या इज्जत होगी, तो पैसे ही नहीं है। ये पेरेंट्स ने पता नहीं कहाँ से लगा लिया है। और कई पेरेंट्स तो ऐसा देखते हैं कि यार जिनके गरीब है ना, जो कुछ ऐसा मैंने देखा है पेरेंट्स को, देखो हमारे रिश्तेदारी में जी हम तो इतना छोड़ के जाएंगे, उनके बच्चे देखो, ठीक है, मेरे को ये मैं लाइव मेरे को बताना पड़ता है, एंड मैं कोई किसी क्लाइंट का नाम नहीं बता रहा, कुछ वैसा नहीं बता रहा, तो मैं ऐसे कुछ पाप भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मेरे को एग्जाम्पल से बता रहा हूँ, ये बिल्कुल लाइव। ये कह रहे हैं कि जी इनको देखो, इन ये तो गरीब हैं हमारे रिश्तेदार, इनने तो अपने बच्चे को उस बढ़िया कॉलेज में भी नहीं पढ़ाया, ऐसा कुछ ग्रेट काम भी नहीं किया, और देखो इनकी कितनी बढ़िया सेवा हो रही है, क्या बढ़िया बेटा है, या क्या जी बहू आई है, क्या ये है, ठीक है, और हमारा देखो जी किस्मत ही खराब है।
हमने तो इतना किया, इतना करने की क्षमता रखते हैं, इतना छोड़ के जाएंगे और हमारे वाले ऐसे हैं। मैंने कहा सिचुएशन तो सही है आप बोल रहे हैं, पर इस सिचुएशन में ऐसा हो सकता है कि ये सेंस गरीब हैं, इनने कुछ करा ही नहीं इनके लिए, और उनके बच्चों का मेहनत या किस्मत दो ही चीज़ होती है, इनसे कुछ हो गया तो ये कलेश नहीं काटते अपने बच्चों के नाम का। सेंस बच्चों के नाम का कलेश नहीं कट रहा तो बच्चे डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे सभी इतने अच्छे होते हैं कि वो माता पिता की डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे इज्जत और सेवा कर देंगे और उनको उस डिफ़ॉल्ट सेटिंग का फ़ायदा हो रहा है। और आपने अपने बच्चों की जान में कलेश डाला हुआ है, और कलेशी की तो भाई लाइफ में कलेश ही मिलेगा। कलेश विल, कलेशी will not get any. अब ऐसी बातें उसको बोलना जिसने आपको मोटी फीस दी है कंसल्टेशन की, is not a easy thing. पर यहाँ एम लोगों को अच्छा महसूस कराना नहीं है, उनको रियलिटी दिखाना है कि भाई ये सिचुएशन बिल्कुल सही है, बट अपने पास भी तो इंट्रोस्पेक्शन कर लो, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है। एक बार सुन तो लो कि वो जो गरीब रिश्तेदार है जिसने कुछ ज़्यादा किया नहीं, तो किया नहीं तो फिर वो रोएगा किस बात का, कुछ तो वो नॉर्मल बिहेव करता है। उसका बच्चा आके उसको कुछ दे जाता है, वैसे पहन लेता है, गाड़ी में बिठा देता है तो ऐसे बैठ जाता है, वो मुहूर्त पे चले जाता है वहाँ बैठ जाता है, हवन पे बोल देता है इधर बैठ जाओ इधर बैठ, उसकी इज्जत बेइज्जती नहीं हो रही कहीं, उसको सब कुछ ही इज्जत लग रही है, उसको तो लाइफ यहाँ थी, उसका बच्चा यहाँ दिखा रहा है। आपको, आप यहाँ बैठे हुए हो, आपका बच्चा यहाँ है, तो आपका बच्चा तो आपको कभी खुश कर ही नहीं सकता, क्योंकि आप तो यहाँ बैठे हो इतने बड़े पेडेस्टल पे और आप उस पर एहसान टेके जा रहे हो। तो ये बच्चा तो कभी इतना अमीर हो ही नहीं पाएगा ना आप जितना, तो ये तो तभी अमीर हो पाएगा जब आप जाएंगे, जब आपका माल मिलेगा इसको। और ये क्योंकि यहीं थे, इनका बच्चा यहाँ बैठा है, तो आप उसके लेवल पे आ जाओ ना और स्वाभाविक हो जाओ और बोलो कि यार मजे कर, तू कर, तुझे क्यों ऐसी तैसी करनी है, तुझे क्यों लाइफ में तकलीफ लेनी है, हम, हम है ना, हमने इतना स्ट्रगल किया, अब तू ऐसे कर वैसे कर और एंजॉय कर और अपने चीज़ों को आगे ले जाओ। ये, ये पॉजिटिविटी क्यों नहीं रखते पेरेंट्स बच्चे की तरफ? ये वीडियोस बनाने में ना खतरा, डर लगता है मुझे, डर। बड़े बड़े वीडियोस तो मैं पॉलिटिशियनों के तो मैं वैसे भी बना दूं, कुछ डर नहीं लगता। घर में कोड़े पड़ने का डर लगता है, रिश्तेदारी से, जान पहचान से, कान खींचने का, ठीक है। तो गुरुजी के भी कान खींचे जाते हैं, तो मैं अपने कान खींचने के डर से मुक्त होते हुए भी आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं। तो कमेंट सेक्शन में अच्छा लिखें, यही मेरी जान बचाते हैं। क्योंकि जब मैं इस तरह के वीडियो बनाता हूं और मेरे ही कोड़े पड़ते हैं, जो मुझ कौन, मैं कौन मारता है मैं नहीं बताने वाला, ठीक है, लेकिन जो मेरे को मारे जाते हैं तो मैं उनको comments दिखा देता हूँ, ये देखो लोग बाकियों को तकलीफ हो रही है ना, ठीक है, ठीक है, सबको इतनों को हो रही है, सब बोल रहे हैं ना अच्छा है, बस फिर ठीक है, तो ये ठीक ज्ञान है। तो भाई मुझे बचा लो, आप लोग के लिए वीडियो बनाए, तो अगर बचाओगे तो आगे वीडियो बना दूंगा लिबरेट करने के लिए, क्योंकि मेरे टॉपिक्स कोई नहीं बना रहा, कोई ये बातें नहीं कर रहा, समाज की पीड़ा है। मैं इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का, इंडिया का सोशल रिफॉर्मर कह लो या साइंटिस्ट कह लो या वो कर लो, जो मर्जी अच्छा नाम देना, या गुरुजी कह लो। आश्रम में बैठता नहीं, किसी को वो भक्ति वक्ति वाला काम नहीं है, कोई गुरु दक्षिणा वाला और श्रद्धा वाला वो ऐसा वाला काम नहीं है, क्योंकि ऐसे काम करो तो फिर आगे गड़बड़ होने का काम होता है ना, क्योंकि हमने देखा है सब होते हुए हाँ वो जाके ज्ञान बांट रहा है, इतने लोग बैठे और फिर कुछ, तो मैं तो भैया यूट्यूब के माध्यम से मैं नहीं मिलता मिलाता किससे। हाँ कंसल्टेशन ज़रूर करता हूँ और मोटी फीस लेता हूँ, ठीक है, ये भी बता रहा हूँ, कोई सस्ता काम नहीं है, पर अब अपना खुद ही सुन सुना कर अपना इलाज कर लोगे तो सस्ते में हो जाएगा, नहीं तो Platinum Membership ले लो, वो भी सस्ते में इलाज है। तीस महीने की Platinum Membership की fees is my forty five minute की कंसल्टेशन, तो वो वो ढाई साल में तो सीख ही जाओगे, काफ़ी कुछ डला हुआ है उसमें। तो ये खुद भी कंसल्टेंट बन सकते हो, ट्राई करके देख लो, ठीक है। तो एंजॉय करो, इस वीडियो को शेयर करो, कमेंट सेक्शन में लिखो और तनाव मत लो, लेकिन ये बातें हो रही हैं एंड ये सबको पता होनी चाहिए, ठीक है। एंड मेरे कंधे से बंदूक चलानी है तो चला लो, मैं अपना बुलेट प्रूफ जैकेट पहन के ऐसे बैठ जाऊंगा, ठीक है, मेरे नहीं लगती, ठीक है। तो प्लीज़ बताएं कैसा लगा, लाइक्स करें, ये जो वीडियो पे लाइक्स आती हैं, comments आते हैं, यही मेरा कवच है कोड़ों से, ठीक है। तो आप मेरा कवच बने, कवच बनेंगे तो ऐसे ऐसे लिबरेटिंग वीडियोस आपको आते रहेंगे। Thank you very much.